सर फरोसी की तमड़ना अब हमारे दिल में है, देखना हैं जोर कितना बाज़ उए कातिल में हैं, बाज़ उए कातिल में हैं, तो चलिए दोस्तों जानते हैं आज भगगत सिंग के बारे में कुछ अमेजिंग फैक्ट्स नमबर वन जब 13 अपरेल 1919 को जनरल डायर ने सैकड़ों लोगों पर गोली चलवा दी तो इस बास से 40 किलो मीटर दूर गाउं से एक बच्चा जलिया वाला बाग की तरफ पैदल निकल पड़ा और खून से सनी हुई मिट्टी को अपने हाथ में लेकर अंग्रेजियों से आज़ादी के सपने देखने लगा ये मिट्टी लेकर जब वो घर पहुँचा तो उसने अपने पिताजी से का पिताजी आप कहा जा रहे हैं तो पिताजी ने कहा कि मैं आम की गुटलियां बोने जा रहा हूं जिससे पेड़ लगेगा और बहुत सारे आम मिलेंगे भागने में भगत सिंग सफल रहे बेटेस पुलिस अदिकारी जोन सांडर्स की हत्ता के करीब एक साल के बाद भगत सिंग और बट्टु केश्वर दतने दिल्ली के सेंटर असेंबली हॉल में बंफैके और इंकलाब जिन्दाबाद के नारे लगाए सब्सक्राइब भगत सिं कि भगत सिंग हस्ते हस्ते फासी पर चड़ गए थे और वेटेस सामराज्यवाद का नासो यह उनके द्वारा वेटेसों के खिलाफ एकंतिम नारा था पैक नमर पांच कहा जाता है कि भगत सिंग की आखरी एक्षदी कि उन्हें फासी पर लटकाने की जगा गूली मार कर प्रेरित किया दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें थेंक्यू